So hello guys, welcome to my new video. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ज़्यादा बढ़िया होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इस वाली गाड़ी की। हाँ जी, ये है maruti suzuki 800। तो आज इसमें हम आपको एक थो छोटा सा चेंजेस करके आपको बताने वाले हैं। जिस चेंजेस की हम बात करने करने वाले हैं तो वो स्टेयरिंग है। स्टेयरिंग इसमें इस तरह का कुछ पुराना था, इसमें हम इस तरह का आपको altok10 का इसमें इंस्टॉल करके दिखाएंगे। तो वैसे मुझे जो 800 का स्टेयरिंग है काफ़ी दिनों से चेंज करने करना ही था, तो मैंने अभी डिसाइड कर ही लिया है फाइनली। ये जो K10 वाला हॉर्न मेरे पास स्टॉक में रखा हुआ था, तो मैंने फाइनली इसमें इंस्टॉल करने का डिसीजन ले लिया। तो चलो अब हम आपको इंस्टॉल करके दिखाते हैं। तो इसको इंस्टॉल करने के लिए हमको करना क्या है कि तो सबसे पहले आप इसका पुराने वाले का लुक देख सकते हो, कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। और अब हम जिसको इंस्टॉल करने वाले हैं ये भी आप देख सकते हो, इस तरह का आपको K10 का स्टीयरिंग देखने को मिलता है। आपने मेरी पिछली वीडियो में भी ये देखा होगा। तो इसका हॉर्न पैड हमने इस तरह से खोल लिया है। अब अब जब से ये गाड़ी ली थी, जब से स्टीयरिंग खुला नहीं है, तो पता नहीं कितनी प्रॉब्लम ये क्रिएट करने वाला है। तो चलिए अब हम इसको खोल लेते हैं। इसके लिए हमें सत्रह नंबर की एक गोटी की ज़रूरत लगेगी, जो कि आप देख सकते हो मैंने इस गोटी में इंस्टॉल कर लिया है। अब आप देख सकते हो बहुत टाइट खुल रहा है, बहुत टाइट बोल्ट ये हो गया था, क्योंकि ये जब से गाड़ी हमने ली मुझे नहीं लगता ये कभी खुला हो। तो फाइनली ये अब खुल गया, कुछ इस तरह से ये खुल गया। तो अब इसको हम इस तरह से और पूरा बाहर निकाल लेते हैं। बाहर निकालने के लिए हमने इसका एक बोल्ट पूरा निकाल लिया है और इसको अब आपको इजीली ये खुलेगा नहीं, तो इसको इजीली इस तरह से आपको इसको ठोकना पड़ेगा और ये बाहर आ जाएगा। तो देख लिए बहुत टाइट हो गया था, इस तरह से हमने इसको बाहर निकाल लिया है। और कुछ इसकी कंडीशन आप देख सकते हो, बहुत ज़्यादा इसकी पुरानी कंडीशन हो चुकी है। चलो इसका भी हॉर्न पैड हमने खोल लिया है। अब इसको इंस्टॉल करने के लिए हम इसको इजीली इसको इसके जो गियर होते हैं, मतलब अंदर इसमें एक चूड़ी टाइप कुछ लॉक होते हैं, उसमें बढ़िया से इंस्टॉल कर दिया। इसकी जो बोल्ट है इसको हम यहाँ पे लगा देते हैं। सॉरी, बोल्ट नीचे गिर गया, बोल्ट लगा लेते हैं खोल के। तो इसमें इसमें पान ये हमने कुछ इस तरह से बढ़िया से इसका बोल्ट कस दिया, अच्छा टाइट कस दिया। अच्छा आ, मुझे मैंने थोड़ा सा मेक पहले कर लिया था। स्टेयरिंग कभी भी आप चेंज कर रहे हो तो इस बोल्ट को कसने से पहले आप थोड़ी सी ड्राइव ले लेना, ताकि ये मतलब आ, आउट ना हो जाए इसकी अलाइनमेंट। तो आप बिना बोल्ट करे इसको पहले अलाइन कर लेना ड्राइव करके। तो मैंने एक मेक श्योर कर लिया था, तो मैंने इजीली इसको फिट कर दिया। अब हम इसका हॉर्न पैड लगा देते हैं। कुछ इस तरह से हमारा हॉर्न पैड लग गया है। अभी हमने इसके हॉर्न के वायर डिस्कनेक्ट कर दिए थे इस प्रोसेस में बहुत बार। तो चलिए अब हमने इसके हॉर्न पे हॉर्न वायर भी कनेक्ट कर दिए हैं और कुछ इस तरह से इसका लुक आपको देखने को मिला है। बहुत बढ़िया मुझे इसका लुक लग रहा है।
डैशबोर्ड के लुक को अभी आप इग्नोर करना, डैशबोर्ड इसका बहुत जल्दी बहुत बढ़िया होने वाला है, बहुत बढ़िया इसका हमने प्लानिंग कर रखी। चलिए अब हम इसकी ड्राइव कर लेते हैं और आपको इसका रिस्पॉन्स दिखाते हैं। तो बहुत इजीली पावर स्टीयरिंग गाड़ी नहीं है तो स्टीयरिंग तो इसका थोड़ा हार्ड है, बट चलाने में जो फीलिंग अब आ रही है मैं आपको ऐसा बता नहीं सकता, बट मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है इस स्टीयरिंग को अपनी इस गाड़ी में देखने के बाद। बहुत बढ़िया सा इसका रिस्पॉन्स है और मुझे बहुत दिनों से इसको करना ही करना था, तो मैंने बहुत दिनों से इसको पोस्टपोन किया हुआ था, लेकिन फाइनली आज ये मैंने कर लिया। बहुत बढ़िया, आप खुद देख सकते हो कि 800 जैसी गाड़ी में आपको ये स्टीयरिंग देखने के कितना अच्छा लग रहा है। आप इसकी गाड़ी की इस कंडीशन देख के इसको जज ना करना, इस गाड़ी में बहुत नेक्स्ट लेवल का काम आने वाले समय में आने वाला है। फुल्ली रिस्टोरेशन का काम इस गाड़ी में होने वाला है, इंटीरियर से लेके एक्सटीरियर तक। ये ये जो गाड़ी है ये एक इमोशनल के साथ जुड़ी हुई गाड़ी है। इसको हमें मतलब मेरे इन-लॉज की ये गाड़ी होने वाली है, तो इन्होंने इस गाड़ी को बहुत बढ़िया से मेंटेन किया हुआ है। अभी तक 2000 या फिर 2002 मॉडल ये गाड़ी हमारी रहने वाली है। तो अभी तक इसमें कोई इन्होंने कोई मेजर काम नहीं करवाया हुआ है। इंजन इसका वैसे का वैसे ही बढ़िया परफॉर्मेंस अभी तक इसके इंजन की है और बाकी सब चीज़ में ये गाड़ी बहुत परफेक्ट है, लेकिन वो थोड़ा सा समय के साथ इसमें थोड़े से डेंट वगैरह और कलर फेडिंग का इश्यू आने लगा है और इंटीरियर में भी थोड़ा सा अब आप समझ सकते हो कि गाड़ी कितनी पुरानी है। तो बहुत नेक्स्ट लेवल इस गाड़ी को हम बनाने वाले हैं। तो इस गाड़ी की जो मॉडिफिकेशन की एक सीरीज आने वाली है, बैक टू बैक मेरे इस चैनल पे आपको गाड़ियों की सीरीज मिलती रहेगी। तो अभी मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया कि मेरी प्रोजेक्ट कार जो है जिसकी सीरीज अभी चल रही है वो होने वाली है मारुति ऑल्टो 800, जो कि हमारे आप देख सकते हो सामने वाइट कलर की खड़ी हुई है। उस गाड़ी में अभी हमारा प्रोजेक्ट चल रहा है। बहुत जल्दी उसका प्रोजेक्ट ख़त्म होने के बाद इस गाड़ी पे हम आने वाले हैं। इसका भी पूरा सीरीज चलेगी, इसमें आपको इंटीरियर, एक्सटीरियर और और भी बहुत सारे मोड इसमें आपको देखने को मिलेंगे। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। ऐसी और मज़ेदार वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए।